मद्रप्रदेश के जबलपुर में मदन महल थाना शेत्र में स्टेशन के समीख होटल में समोसा खाने के बाद बुजूर्ग की अचानक मौके पर ही मौत होने के बाद शेत्र में हर कम्प मच गया आपको बता दे कि मदन महल इस्थित मामा होटल में उस समय अफरा तफरी का माहोल निर्मित हो गया जब एक बुजूर्ग ग्रहक दोरा नाश्टा करने के लिए मामा होटल से समोसा लिया और वहीं बेंच पर बैक कर खाने लगा लेकिन जैसे ही बुजूर्ग दोरा समोसा खा अची नहीं आया कि अचानक ही समोसा खाने से बुजूर्ग व्यक्ति की कैसे मौत हो गई वहीं और ग्रहकों ने दहशत में आकर लिये हुए नाश्टे को वहीं छोड़ दिया इस दोरान होटल के मालिक ने तदकाल इसकी सूचना पुलिस को दी जहां पुलिस ने फौरण बुजूर्ग को अस्पताल विजवाते हुए मर्ग कायम करते हुए अग्याद बुजूर्ग की पहचान और उसके परिजनों की तलाश शुरू कर दी है साथ ये बुजूर्ग की किन कारणों से मौत हुई है उसकी भी पुलिस मौके पर चांच कर रही है बरहाल पुलिस का कहना है कि अग्याद बुजूर्ग की किन कारणों से मौत हुई है वह पोस्ट मौटम रिपोर्ट आने के बाद ही साफ हो पाएगा इतने बड़े हादसे के बाद भी स्वास्त विभाग की लापरवाही देखने में आई है जहां स्वास्त विभाग का कोई अधिकारी उक्त तुरंत जो है इलाज के लिए मेडिकल अस्पासार बेजा गया है कैसी हालत है अब वो तो राक्तर साब पुकाएंगे क्या है अब यह वो पता चलेगा उनका बेटा आ गया था उनका बेटा लेके गया है आप लोगों का भी प्रतम दिश्टे क्या लग रहा है कि मतलब कहा से लिए और कहां से आए अब यह तो बाद में बाल पहले तुरंत इलाज पहले जो है विक्ति का इलाज फिर बाद में आगी सर एक्चुली यह आए हुए थे और अंदर गए बैठे इसके बाद थोड़ी दिर रेश्ट करने के बाद यह जटके से उठे और इनको अटेक आ आया तो अपने अब गिर गया और जब मैं पहुंचा तो वो उनको जमीन पर लेट आया और मुश्किल से पांच मिनिट नहीं रहे होएंगे और उनकी डैथ हो गई कौन थे यह जानते हैं को यह और था अपन किसी को नहीं जानते हैं और दूसरी बात यह है कि उनके जान पहचान के कुछ लोग थे उन्हों ने उनके बेटों को ख़वर की तो वो आय और उनको ले गए तो प्छा बताया बेटे ने कहां के हैं यह अपन को कोई आइडिया अपन ने तो एक मानफता के नातिब कोशिस किया कि बिया कोई पहचान का हो तो आज आए उनको लिजा ले और अपन ने कोशिस भी करी कि जो कोई आसपास जल्दी सो एंबूलेंस को भी फॉन लगाया एंबूलेंस वाले उन्होंने चेक किया बोले बिया इनकी डैथ हो अपने या